So hello everyone, forum MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। NEET 2024 वाले विद्यार्थी जरा सी चूक के कारण MBBS कोर्स से बाहर हो गए। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना, और ये आपके साथ भी हो सकता है अगर आपने थोड़ी सी भी लापरवाही की तो। बोला था मैंने पहले भी ये गलती आपको नहीं करनी है, लेकिन फिर भी काफ़ी सारे विद्यार्थियों ने ये गलती की और उसका नतीजा हुआ कि उनके नंबर अच्छे थे फिर भी वो MBBS कोर्स से बाहर हो गए। तो ये छोटी सी गलती आपके भविष्य के लिए काफ़ी बड़ी हो सकती है। तो चलिए अपडेट देख लेते हैं ताकि कुछ आपको सीखने को मिले और आपका जो भविष्य है वो सुनहरा हो आपकी इस नॉलेज की वजह से। MBBS एडमिशन 2024 जरा सी चूक के कारण 239 छात्र MBBS दाखिले से बाहर हो गए। मनपसंद सीट चुनने के बाद उसे लॉक करना भूल गए। बोला था मैंने कि आप काउंसलिंग में सीट तो चूज कर लेते हो, काउंसलिंग तो करवा लेते हो, लेकिन चॉइस लॉक आप नहीं करते, भूल जाते हो। और ये नोटिफिकेशन में पहले लिखा हुआ था कि ये काम तो आपको करना करना है। तो अब जिनके नंबर अच्छे खासे थे, सिलेक्शन आराम से हो रहा था, लेकिन गलती क्या की उन्होंने चॉइस लॉक करना भूल गए। यहाँ पे आप पूरा विवरण देख सकते हो। नीट यूजी वर्ष 2024 की काउंसलिंग में पहले चरण की जो प्रवेश प्रक्रिया है वो चल रही है। जिन छात्रों को सीटें आवंटित हुई है वह गुरुवार तक प्रवेश ले सकते हैं। पहले चरण की काउंसलिंग में MBBS में दाखिले के लिए यहाँ पे 25,000 प्लस अभ्यर्थियों की मेरिट सूची जारी की गई। मेरिट सूची में टॉप पर सत्तरवीं रैंक से लेके आप यहाँ पे देख सकते हो तेरह लाख चौरानवे हजार प्लस रैंक तक के विद्यार्थी शामिल है। इसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि डॉक्टर की पढ़ाई के लिए दाखिले के इच्छुक 239 अभ्यर्थियों को छोटी सी चूक बहुत भारी पड़ी। इन छात्रों ने अपनी मनपसंद सीट तो चुनी लेकिन उस सीट को लॉक करना भूल गए। ऐसे में इन्हें पहले चरण की काउंसलिंग में सीट आवंटन की प्रक्रिया से बाहर कर दिया गया है। अब कितना दुख हो रहा होगा जिनको सीटें मिली रही थी लेकिन वो चॉइस लॉक की वजह से रह गए, तो उस दुख को वही समझ सकता है जिन्होंने ये गलती की है। और जबकि काउंसलिंग की गाइडलाइन में स्पष्ट तौर पे लिखा गया था कि मनपसंद सीट चुनने के बाद उसे लॉक करना अनिवार्य है, तभी तो मैं आपको बताता रहता हूँ, अपडेट देता रहता हूँ, क्योंकि आप नए हो अभी, आपको पता नहीं है कि कैसे क्या होता है काउंसलिंग में, और हर बार मैं आपको गाइड करता रहता हूँ कि ये करना है, इस प्रकार से करना है, डॉक्यूमेंट्स इस प्रकार से आपको प्रिपेयर करने हैं, यहाँ पे साइन करना है, है ना। तो हर रोज़ मैं कुछ ना कुछ अपडेट देता रहता हूँ आपके भविष्य के लिए। तो मैं ये कहता हूँ कि अभी भी काउंसलिंग होना है, लेकिन आप ये गलती मत करना, क्योंकि एनएमसी की कुछ गाइडलाइन होती है, एनटीए की गाइडलाइन होती है, ठीक है, गवर्नमेंट की होती है, वो आपको फॉलो करनी होती है। तो इसीलिए चैनल मैंने बनाया है कि आप अवेयर रहो। तो सब्सक्राइब करने वालों को, बेल आइकन पे प्रेस करने वालों को तो मैं गाइड करता रहूँगा, और इस प्रकार की जो दिक्कतें होती है वो आपको पेश करना ना पड़े, इसी में मैं आपकी हेल्प करता रहूँगा। बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए मेरे को, ठीक है। तो मन में कोई डाउट है, आपके साथ कोई इश्यू हो गया हो तो कमेंट करके बता देना, मैं आपके साथ हूँ।